दोस्तों, हमारे आसपास बहुत अलग अलग तरीकों का खतरा होता है। क्राइम का खतरा, वॉर्स का खतरा, जानवरों का खतरा, मौत का खतरा, पर एक तरह का टेक्नोलॉजिकल खतरा भी आपके पास होता है। साइबर सिक्योरिटी का डोमेन, dark web का डोमेन, ये सारी चीज़ें क्या होती है। जितना ज़्यादा साइंटिफिक प्रोग्रेस हो रहा है ना दुनिया में, उतना ही ज़्यादा आपके लिए खतरा बढ़ रहा है। और इन्हीं खतरों के बारे में बात करने के लिए इस podcast पर आज आए हैं saket modi सर, जिन्होंने हमारे साथ दो सुपर हिट podcast ऑलरेडी बनाए हैं और ये एक और सुपर हिट और बहुत ज़्यादा डिटेल्ड टेक्नोलॉजिकल podcast होगा saket modi के साथ on TRS Hindi. Enjoy. IT minister को डराने वाले इंसान saket modi का स्वागत है the ranveer show hindi में। कैसे हो मेरे भाई?
बहुत अच्छा रणवीर, और बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ पे वापस बुलाने के लिए। It is, uh, it has been a blast since the last time we met and I am looking forward to the show.
Lovely. तो आ, वो उस आईटी मिनिस्टर से बात होती है आपकी? वो भी फॉर्मर आईटी मिनिस्टर बन चुके हैं, पर आपने जिस तरह से उन्हें डराया नेशनल टीवी पे और जिस तरह से वो भड़के, I don't think anyone can forget that memory of you brother.
And, uh, शायद that might have one of the reasons why he became the former IT minister. <laughs> But मैं मजाक कर रहा हूँ obviously. And, uh, and you know, जैसा कहते हैं कि बड़े-बड़े देशों में ऐसी छोटी-छोटी बातें होते रहती है, वैसे ही <laughs> uh, <laughs> uh, वो काफ़ी कुछ सालों पहले हुआ था। एंड, uh, जैसे, जैसे कि हमने पिछले podcast में बात की थी कि ये काफ़ी आप सही इंटेंट के साथ भी अगर कुछ करना चाहते हो, अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती है कभी-कभी, ऐसी सिचुएशंस अराइज हो जाती हैं जहाँ पे आप, आ, आपको सही नज़रिए से नहीं देखा जाता और उसके <laughs> कारण कुछ इश्यूज हो जाती हैं।
हम्म। आपकी एक बड़ी साइबर सिक्योरिटी की कंपनी है और साइबर सिक्योरिटी एक बहुत नेक काम होता है according to me. It's basically आप internet के पुलिस ऑफिसर हो at a very high level, entrepreneurial police officer, पर लोग आपको अक्सर एक hacker के नज़रिए से देखते होंगे और यही आप शायद कह रहे हो कि आप तो हो साइबर सिक्योरिटी प्रोफेशनल, पर लोग आपको ये देख के कहते हैं hacker hacker, मेरे मेरे फोन को हैक मत कर,
साइबर मामा।
साइबर मामा।
<laughs> That's what, uh, that's what you can say. But, uh, but बिल्कुल सही रणवीर, हम कोशिश ये करते हैं कि, uh, किस तरीके से चीज़ों को बहुत ज़्यादा सिक्योर्ड बना सके। और अगर आप ऐसे सोचो कि कोई भी चीज़ को सिक्योर बनाने के लिए उसे हैक करना आपको आना चाहिए, क्योंकि जब तक आप, जैसे हमारे बड़े फेमस धूम मूवी की लाइन है कि एक चोर को पकड़ने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि एक चोर कैसे सोचता है।
हम्म हम्म।
उसी तरीके से ethical hacking and cyber security एक ऐसी लाइन है जहाँ पे आपको वो सारी स्किल्स पता होती है जनरली जो आज एक hacker यूज़ करेगा कुछ गलत करने के लिए, but on the other side आप उसे गलत चीज़ों के लिए इस्तेमाल नहीं करते हो, आप किसी के परमिशन के साथ में उस Website को, उस मोबाइल फ़ोन को, उस लैपटॉप को प्रोटेक्ट करते हो।
हम्म।
तो that is what makes it slightly more noble, जैसा आपने कहा, बट या
हम्म। आपके अकॉर्डिंग internet एक खतरनाक जगह है, क्योंकि ये podcast का टॉपिक है dark web. dark web क्या होता है बेसिकली, आप एकदम एबीसी समझा सकते हैं क्या होता है dark web, और अ, उसके अलावा भी अगर आप internet के खतरे के बारे में बता सकते हो that will be great.
Great. मुझे ये अच्छा लग रहा है कि आपने हमारा टॉपिक खतरों के खिलाड़ी नहीं बोला <laughs> क्योंकि
<laughs>
क्योंकि जनरली परसेप्शन dark web की यही होती है रणवीर की uh, कोई एक ऐसी डार्क जगह, कोई ऐसी क्रेजी जगह जहाँ पे बहुत सारी गलत चीज़ें हो रही है।
हम्म।
सो, आज हम ये करेंगे जहाँ पे हम थोड़ा सा डीप डाइव करेंगे कि dark web होता क्या है और uh, कैसे dark web की चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं ग्लोबली, और वहाँ पे काफ़ी सारी चैलेंजेस भी है, but at the same time dark dark web को आप काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ भी कर सकते हो, जहाँ पे चाहे आपको खुद सर्वेलेंस से बचना हो, जहाँ आपको अपनी प्रिवेसी मेंटेन रखनी हो, चाहे आप कुछ लिख रहे हो एज अ जर्नलिस्ट या आप कोई कम्युनिकेशन कर रहे हो as a businessman, dark web काफ़ी यूज़फुल भी चीज़ हो सकती है।
हम्म।
dark web मतलब ये होता है Ranveer, it is not about गलत चीज़ें, बट dark web को dark web इसलिए बोला गया क्योंकि वहाँ पे जो चीज़ें होती है उसे ट्रैक करना बहुत बहुत मुश्किल होता है, और क्योंकि वो बहुत मुश्किल होता है उसके कारण चाहे आप कुछ अच्छी चीज़ करने की कोशिश कर रहे हो, चाहे कुछ बुरी चीज़ करने की कोशिश कर रहे हो, इन दोनों केसेस में आपको ट्रैक डाउन करना काफ़ी मुश्किल होता है।
हम्म।
And that is that is generally the first principles of why dark web exist.
hmm.
Dark web शुरू हुआ था करीब करीब 2006 में, और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है रणवीर कि आप शायद गेस नहीं कर पाओगे कि किसने dark web फंड किया शुरू में और आज भी करता है।
कौन?
US government.
Hmm.
The US government from the very beginning has been funding the dark web.
एक एक I think dark web की बातें करने से पहले आपको internet के बारे में समझाना चाहिए, क्योंकि जिन जो लोग ये podcast को सुन रहे हैं उन्हें ये लग रहा है कि हाँ मैं तो खतरे में नहीं हूँ, <laughs> मुझे तो कुछ नहीं हो सकता, बट ऐसी ही बात नहीं है।
ज़रूर।
Like everyone is in danger on the modern internet. तो पहले internet के बारे में थोड़ा बता दीजिए, internet होती क्या है, क्योंकि अगर रोड पे चलते हुए इंसान से आप ये पूछेंगे कि internet होता क्या है, तो no one has a proper answer. मतलब लोगों को एक ग्लोब दिखता है, कुछ को लोगों को वायर्स दिखते हैं। internet क्या है?
अगर आप internet के बारे में सोचो, और बाय द वे internet भी आपको पता है पहला वर्जन ऑफ द internet किसने फॉर्म किया था? अगेन यूएस गवर्नमेंट। और मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि internet इनफैक्ट उसे हम जो शुरू में कहते थे वेब 1.0, और हम कुछ बातें करेंगे <clears throat> आगे वेब 3.0 की भी।
हम्म
शुरू में internet मतलब बड़ा सिंपल चीज़ थी जहाँ पे एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से कनेक्ट हो और वो कंप्यूटर्स एक दूसरे के साथ में इंफॉर्मेशन एक्सचेंज कर पाए।
वायर के बिना।
वायर के साथ में था शुरू। क्यों? क्योंकि आप वायर से बिट्स एंड बाइट्स जो डेटा पैकेट्स होते हैं रणवीर, वो एक दूसरे के साथ आप ट्रांसफ़र कर पाते थे।
हम्म।
It was that simple. अगर काफ़ी सारे लोग जो सुन रहे होंगे या उनके पेरेंट्स किसी समा ज़माने में डायल अप इंटरनेट्स होते थे जहाँ पे आपको बड़ी स्लो स्पीड मिलती थी और किसी तरीके से आप internet पे एक पेज खोल पाते थे जिसमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिल पाता था, उसे कहते थे वेब 1.0। यानी कि एक कंप्यूटर कोई इंफॉर्मेशन होस्ट करेगा और कोई भी कंप्यूटर उसको कनेक्ट करके वो इन्फॉर्मेशन देख सकता है, उसके साथ इंटरैक्ट नहीं कर सकता।
हम्म।
मैंने इसे इंटरैक्ट ऐसा नहीं है कि आप लॉग इन कर रहे थे, एक दूसरे के कमेंट्स को शेयर एंड लाइक कर रहे थे, ऐसी चीज़ें शुरू में नहीं थी।
हम्म। हम्म।
जो बेसिक वर्जन ऑफ internet था उसका मतलब ये सिंपल चीज़ थी कि आप कैसे एक नेटवर्क ऑफ कंप्यूटर्स बना सको जो एक दूसरे से बात कर सके।
हम्म।
इंपॉर्टेंट चीज़ थी आप कैसे बात कर सकते हो एक दूसरे से, और काफ़ी सारे प्रोटोकॉल्स निकल के आए उसमें कि आप कैसे उसे एक सिक्योर्ड तरीके से कर सको जिससे कि कोई और उस पर स्नूप ना कर पाए।
हम्म।
और ये था एकदम early days of the internet. आज वो सेम internet अगर आप उसे एडवांस करते जाते हो, जो पिछले करीब करीब 30-40 सालों में internet जितना एडवांस हुआ है, आज फंडामेंटल प्रिंसिपल सेम है, जहाँ पे आपके डेटा पैकेट्स जैसे एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम पे जाते हैं, राउटिंग टेबल्स यूज़ होती है क्योंकि बीच में राउटर्स होते हैं। आज अगर आप गूगल डॉट कॉम खोलते हो, मिनिमम 10 से 20 अलग-अलग हॉप्स लेता है आपका डेटा पैकेट। तो यहाँ से आपके लैपटॉप पे जब आप गूगल डॉट कॉम लिखते हो, पहली चीज़ तो गूगल डॉट कॉम बोल के कोई चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती है internet पे। internet में क्योंकि हर मशीन की अपनी आइडेंटिटी होती है, उनकी आइडेंटिटी होती है उनकी आईपी एड्रेस। पर आईपी एड्रेस जनरली बहुत डिफिकल्ट होता है ह्यूमन माइंड को रिमेंबर करना। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि आप कितनी वेबसाइट्स का नाम जानते हो, आप एक लंबी लिस्ट दे सकते हो मेरे को, Google dot com, Facebook dot com, Instagram dot com. But अगर आप ऐसे सोचो हर वेबसाइट का एक दस डिजिट नंबर जैसे कि 15.20.100.200 और 21.60.83 आप कितने नंबर्स ऐसे याद रख सकते हो? सो, पहली चीज़ हर कंप्यूटर का और मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ क्योंकि वेब सर्वर्स होते हैं पर हर कंप्यूटर की एक आइडेंटिटी होती है और उन आइडेंटिटी सिंपल आईपी एड्रेस होती है। जैसे आपका नाम है वैसे ही हर कंप्यूटर का एक नाम होता है जिसे कहते हैं उसका आईपी एड्रेस। सो आप क्वेश्चन ये कर सकते हो बट होल्ड ऑन मैं तो गूगल डॉट कॉम पे जाता हूँ तो गूगल डॉट कॉम मेरे ब्राउज़र को कैसे बताता है कि मैं ये आईपी एड्रेस हूँ? तो एक सर्विस होती है जिसके कहते हैं डीएनएस सर्विस, जिसको कहते हैं डोमेन नेम सर्विस। ये एक ऐसी सर्विस होती है जो एक, आपको याद है येलो पेजेस होते थे जहाँ पे बिजनेसेस के नाम और उनके फ़ोन नंबर एक दूसरे के सामने लिखे हुए होते थे।
हम्म। हम्म।
आप डीएनएस सर्वर्स को मानो कि वो yellow page of the internet है, और वो क्या करते हैं वहाँ पे रणवीर कि वो जितने भी ये आईपी एड्रेस है और जो डोमेन नेम्स है उनको एक दूसरे के साथ कोरिलेट करते हैं। तो आप जब गूगल डॉट कॉम लिखते हो, आपकी क्वेरी पहली जाती है एक डोमेन नेम सर्वर के पास में, जहां पे वो कहता है कि अच्छा गूगल डॉट कॉम ढूंढ रहे हो, वो इस आईपी एड्रेस को बिलोंग करता है, और फिर आपका जो सिस्टम है वो उस आईपी एड्रेस से कनेक्ट करता है कि आप जब भी internet पे कनेक्ट करते हो, जब आप क्लिक करते हो कनेक्ट नाउ टू internet, या आप वाईफाई से कनेक्ट करते हो, या आप अपने मोबाइल पे हॉटस्पॉट से कनेक्ट करते हो एक लैपटॉप को, या आपका मोबाइल फ़ोन जब internet से कनेक्टेड होता है थ्रू थ्री जी और फोर जी, आपके पास भी एक आईपी एड्रेस होता है।
हम्म।
इनफैक्ट आप ये कर सकते हो, आप अपनी Website अगर अभी ब्राउज़र खोलो और आप अगर podcast देख रहे हो, आप अगर एक Website पे जाते हो what is my I P address dot com, आप अगर एंटर करोगे वो आपको बताएगा आपका क्या आईपी एड्रेस है अभी। इनफैक्ट आप गूगल पे भी जाके लिख सकते हो what is my IP, and Google आपको बता देगा आपकी आईपी एड्रेस क्या है।
हम्म।
सो, आपके पास भी एक आईपी होता है क्योंकि आपकी भी नाम ज़रूरी है, क्योंकि आप जब गूगल के सर्वर से बात कर रहे हो उनको पता होना चाहिए कि मैं किससे बात कर रहा हूँ, एंड गूगल का भी एक आईपी एड्रेस होता है।
हम्म।
सो, ये जब एक दूसरे से बात करते हैं रणवीर, उसे कलेक्टिवली हम कहते हैं internet. नाउ जो पब्लिक डोमेन नेम्स होती हैं, जहाँ पे वेबसाइट्स जो पॉपुलर होती हैं वो स्टोर्ड होती हैं, in fact top level domains बोल के कोई चीज़ें होती है। जब भी कोई Website होती है ना, हमेशा उसे पार्स राइट साइड से किया जाता है, यानी कि जो टॉप लेवल डोमेन होती है वो या तो डॉट कॉम, सो ऐसे होगा the Ranveer show dot com, Google dot com, but there can also be something like you know Hotmail dot in. तो ये जो डॉट इन या डॉट कॉम या dot co dot C C होती हैं, ये होती हैं टॉप लेवल डोमेन।
हम्म।
सो जब भी कोई आप Website क्वेरी करते हो, सबसे पहला क्वेरी होता है उसके सबसे राइट साइड वाला कि आप कौन से टॉप लेवल डोमेन में बिलोंग करते हो। हमारा डॉट इन जो डोमेन है जो इंडिया होस्ट करता है वो निक्सी मेंटेन करता है, which is a government of India body.
हम्म।
So जितनी भी गवर्नमेंट की वेबसाइट आप देखोगे, right, it's gov dot in, right, और ए बी सी डॉट इन, कुछ भी मिनिस्टर की वेबसाइट्स होती है डॉट इन या गव डॉट इन होता है, या अगर आपको इंडियन बिजनेस की वेबसाइट होती है A B C dot in.
hmm.
So generally वो जो इन वेबसाइट्स होती हैं इंडिया सेंट्रिक होती है, वैसे ही डॉट यू एस होता है and dot you know U K है एंड डॉट बहुत सारे मल्टीपल, उसको टी एल डी बोलते हैं, टॉप लेवल डोमेन। और उस टॉप लेवल डोमेन का अपना जो डी एन एस रिकॉर्ड्स होते हैं उसके अंदर होता है, अच्छा पहले पता चल गया डॉट इन है तो डॉट इन के रजिस्ट्रार के पास जाओ और फिर वहाँ पे पता करो कि अच्छा the Ranveer show dot in की बात हो रही है यहाँ पे, उनका क्या I P address है।
हम्म।
तो वो जो मैपिंग होती है उसे कहते हैं डी एन एस सर्विस। और ये जब क्लियर नेट पे, इन अदर वर्ड्स जिसको हम जनरली internet समझते हैं, चाहे वो गूगल हो या फेसबुक हो या याहू हो, ये सारी चीज़ें जो public T L top level domain के साथ डी एन एस रिकॉर्ड में स्टोर्ड होती हैं, वो उसे आप कह सकते हो क्लियर वेब, या उसे कह सकते हो हाई लेवल वेब, जिसको हम हर रोज एक्सेस करते हैं रणवीर।
हम्म।
और ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं जो उस लिस्ट में नहीं होती हैं।
ये <laughs> बताइए।
That is where the journey into dark web starts.
हम्म, ये काफी ज्यादा गहरा आंसर है, पर but but it's a good, it's it's appreciated.
I tried my level best to say as non-technical as possible. <laughs> Just
<laughs> Base basically basically जो मैं समझाऊं, बेसिकली कंप्यूटर्स होते हैं, हर कंप्यूटर का एक आईपी एड्रेस होता है, uh, और आईपी एड्रेस से कनेक्टेड कुछ सेंट्रलाइज बॉडीज होती है, और इन सारे चीज़ों को जिन वायर्स से जोड़ा जाता है, collectively that entire system is called internet. पर पर internet का एक हिस्सा पब्लिक internet होता है, और एक हिस्सा डार्क internet होती है, dark web होती है। Am I right?
बिल्कुल, सो आप एकदम सही कह रहे हो रणवीर, बट ऐसे सोचना कि internet के दो हिस्से हैं। इसमें आ, इसमें प्रॉब्लम ये है क्योंकि internet का जो कॉन्सेप्ट है वो सेम रहता है चाहे आप dark web पे हो चाहे आप क्लियर वेब पे हो।
Hmm.
सो क्लियर वेब एक ऐसी चीज़ होती है जो जनरली पब्लिकली इंडेक्सेबल होती है, यानी कि आप ऐसे सोचो, आप अगर कोई ईमेल करते हो किसी को या आप किसी को व्हाट्सएप मैसेज करते हो, क्या आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि किसी दिन गूगल सर्च में आपके व्हाट्सएप के चैट्स आएंगे?
Hmm.
कभी नहीं ना, क्योंकि आपके व्हाट्सएप चैट तो प्राइवेट है, आपके और एक किसी इंसान के बीच में है।
Hmm.
आपकी ईमेल्स तो प्राइवेट है, आप इतने सारे ईमेल्स जीमेल के साथ करते हो, आप कभी ये तो एक्सपेक्ट नहीं करते हो कि गूगल सर्च या कोई कभी गूगल सर्च करे तो आपकी या किसी की कॉन्वर्सेशन वहां पे आ जाए।
Hmm.
ये सारी चीजें जो नॉन इंडेक्सेबल है रणवीर, ऑल्दो वो क्लियर internet के प्रिंसिपल्स के साथ काम करती हैं, बट उसे भी आप dark web कह सकते हो।
सो, इस कारण मैं शुरू ये कर रहा था बताने का कि हर चीज़ dark web में डार्क नहीं होती।
हम्म।
जो सर्च इंजन से क्वेरी किया जा सके उसे कहते हैं क्लियर वेब, जो सर्च इंजन से क्वेरी नहीं किया जा सके उसे आप कह सकते हो dark web.
हम्म, तो ये dark web का crime angle, porn angle, drugs angle कहाँ आता है? क्योंकि अक्सर मेन स्ट्रीम में लोग इन्हीं चीज़ों के बारे में सुनते हैं when it comes to dark web.
बिल्कुल। सो रणवीर, मैंने जैसे आपको बताया dark web का मतलब ये है कि आप ट्रैक नहीं हो सकते हो। जब आप ट्रैक नहीं हो सकते हो आप उसे मल्टीपल रीजन से यूज़ करते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कोई चीज़ पढ़ना है, फॉर एग्जाम्पल मुझे कोई बुक्स पढ़नी है जो बैंड है एक पर्टिकुलर कंट्री में, the best way to do that is the dark web. In fact dark web में ऐसे बहुत सारे अमेजिंग फोरम्स हैं जहाँ पे खाली बैंड बुक्स मिलती है। मुझे कोई कम्युनिकेशन करना है which is very sensitive to national security, it is it doesn't make sense to do that through Gmail dot com.
जैसे कि कैसे कॉन्वर्सेशन?
कोई भी कॉन्वर्सेशन अगर मुझे किसी टेररिस्ट के बारे में पता चल गया है और मुझे वो किसी को बताना है in a very very confidential way, जहाँ पे मुझे अपनी आइडेंटिटी नहीं डिस्क्लोज करनी, if that is the case, dark web will be a great way.
हम्म।
And again, dark web तो एक 40,000 लेवल कॉन्सेप्ट की मैं बात कर रहा हूँ, उसके अंदर अलग-अलग सर्विसेज होती हैं जो आप यूज़ करते हो और उस सर्विसेज के बेसिस पे आप you know अपने आप को अनोनिमाइज कर पाते हो।
हम्म।
बट द तरीका जो पॉपुलर तरीका है, and by the way there are multiple ways to go to the dark web also, the most popular तरीका is using this thing called the Tor browser.
Hmm.
Tor browser use करना कोई इलीगल नहीं है क्योंकि आप उसे यूज करके अपनी आइडेंटिटी प्रोटेक्ट कर रहे हो, तो उससे कहीं भी nobody can tell you why do you have a Tor browser on your laptop, I will come and arrest you. That is not how this works. But on the other side, अगर क्योंकि टॉर ब्राउजर जब आप यूज करते हो, it's basically multiple nodes that you hop between in an anonymized way till the time you reach the final node.
hmm.
And क्योंकि यहाँ पे आपकी आइडेंटिटी मास्क हो जाती है, यानी कि एक नॉर्मल क्लियर वेब पे जब भी आप ए से बी से सी से डी जाते हो, वहाँ पे आपका सोर्स आईपी, एक तो आपका ओरिजिनल आईपी होता है और दूसरी चीज आप सेम आइडेंटिटी बिना किसी you know hidden context से आप हर हॉप के बाद जाते हो। बट यहाँ पे जब आप टॉर ब्राउजर यूज करते हो, आपकी आइडेंटिटी हर लेयर पे एक और लेवल ऑफ मास्किंग हो जाती है। तो इस कारण इनफैक्ट काफ़ी सारी मिथ्स भी होती है, जैसे क्योंकि यहाँ पे मास्किंग ऑफ आपकी आइडेंटिटी इतनी ज़्यादा हो जाती है, dark web में आप ये देखोगे बहुत हैवी फाइल्स, मतलब आप अपना podcast dark web में नहीं डाल सकते हो।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वहाँ पे लेटेंसी इतनी बढ़ जाती है, क्योंकि इतने सारे लेयर्स ऑफ मास्किंग और फिर अनमास्किंग, अनमास्किंग भी करना पड़ेगा ना, क्योंकि आप जब कोई सर्वर पे जा रहे हो कोई डेटा लेने के लिए, आपको वहाँ से वापस भी तो आना पड़ेगा, और क्योंकि वहाँ पे लेटेंसी इतनी बढ़ जाती है, जिस टाइम पे आप जाकर वापस आओगे, क्योंकि यहाँ पे इतने सारे मास्क होते हैं, उस कारण आज अगर कोई ये कहता है कि मैं लाइव स्ट्रीमिंग करता हूँ, इनफैक्ट आपने क्राइम्स की बात की, एक पॉपुलर क्राइम जो dark web में लोग बात करते हैं जनरली उसे कहते हैं रेड रूम।
हम्म। हम्म।
रेड रूम क्या होता है रणवीर? जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली कि वो एक लाइव स्ट्रीमिंग हो रही होगी dark web में, जहां पे आप किसी को टॉर्चर कर रहे हो या किसी का मर्डर कर रहे हो और आप उसे लाइव स्ट्रीम करोगे to a lot of people, and लोग उसे देखने के लिए आपको बिटकॉइन से पेमेंट करेंगे। पहली चीज, ये कॉन्सेप्चुअली इम्पॉसिबल है क्योंकि लाइव स्ट्रीम करना dark web में, क्योंकि वहां पे लेटेंसी इतनी ज्यादा होती है, it will be very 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 difficult. But what is possible, suppose कोई चीज होती भी है, you know, red rooms बोल के, वहां पे आपको कोई या तो स्काइप या जूम या टीम्स का एक इनवाइट भेज दे, वो कम्युनिकेशन जहां तक प्लेन टेक्स्ट कम्युनिकेशन है वो आप आराम से कर सकते हो। Maybe I spend thousands of hours on the dark web, और उसके बाद भी लोग, कुछ लोग बोलते हैं कि अच्छा मैं वो करूंगा ये करूंगा, बट ज़्यादातर या तो वो फेक होती हैं रूम्स, क्योंकि all they care about is जैसे ही आपको पैसे मिल जाएंगे and you know they'll run away, क्योंकि आप ट्रैक नहीं कर सकते हो कि आपका केवाईसी क्या था, not only at the dark web as your identity but also when you pay through Bitcoin.
हम्म
There are ways to sort that out also. There's something called escrow accounts and there can be smart contracts through Ethereum, but that's a different story. I'm just keeping things very, very simple here. That in most cases that either they are very fraudulent, and it's like a very, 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 very small minority of what you would be able to see these things as a red room. While it makes for great, oh my God, this is what is happening in the dark web, but that's not the case. But on the other side, what is very popular, as you said, right? Unfortunately, very popular would be child pornography. It will be, you know, it would be talking about things which are not popular in nature, right? In fact, um, ये काफ़ी पॉपुलर चीज़ है कि करीब करीब early, uh, you know, early 2000, uh, I think it was 14 or 15, uh, the US government, which by the way is one of the biggest, not only supporters of the dark web, and it funds the dark web, <laughs> but it also is very, very heavily involved. In fact, ज़्यादातर forums जो dark web में होती हैं, not only US government की three letter agencies उसे उसे चलाती हैं without you knowing about it, but globally बहुत सारी intelligence agencies जानबूझ के ऐसे forums चलाती है जहाँ पे वो सुन सके कि conversations क्या हो रही हैं.
हम्म American वाह।
और based on that, there was a time where the US government shut down majority of the embassies in the U, uh, of the US, uh, of the United States in the Middle East, because they found from the dark web कि इस बारे में बहुत सारा चर्चा हो रहा था कि कैसे हम उन एम्बेसीज को बॉम्ब कर सकते हैं।
बेसिकली internet का एक छिपा हुआ हिस्सा होता है जिसका नाम है dark web. उस हिस्से को एक्सेस करने के लिए एक सॉफ्टवेयर होता है जिसका नाम है टॉर ब्राउज़र। और टॉर ब्राउज़र की खासियत यह है कि आपकी आईपी चेंज होते रहेगी उस सॉफ्टवेयर पे, तो आपकी आपका एड्रेस चेंज होते रहेगा, तो किसी को ये पता नहीं चलेगा कि आप असल में हो कौन।
चेंज के जगह मास्क, क्योंकि आप अपनी आईपी चेंज नहीं कर सकते हो।
हम्म
आपको जो एलोकेट किया जाता है आपके internet सर्विस प्रोवाइडर से, आपकी आइडेंटिटी वही होती है।
मतलब आप छिपा सकते हो।
हाँ, उसे आप छिपाते हो। सो आप हर लेयर पे जब हॉप करते हो आप उसे मास्क कर देते हो।
हम्म
And that is where and that is where it becomes uh, you know very difficult to crack. However, cyber security में एक बड़ी पॉपुलर सेइंग है, उसे कहते हैं in God we trust, everything else we track. In other words, what that means is कि uh, काफ़ी सारी चीज़ें रणवीर ऐसी होती हैं जहाँ पे ऐसा नहीं है उसे इम्पॉसिबल है ट्रैक करना, right?
हम्म
In fact, I'll tell you what, do you know one of the top five funders of the dark web is not just the US government, <laughs> but it is Google.com. And the reason मैं आपको ये एग्जाम्पल दे रहा हूँ क्योंकि आप ऐसे सोचो, dark web एक ऐसी जगह है जहाँ गूगल नहीं जा सकती, but Google is actually funding dark web. Why? Because there's so much to learn from it.
पर ये जो आप कह रहे हो कि गूगल फंड करता है dark web को, गूगल भी कर, पर जब आप ये कह रहे हो कि फंड करते हैं, मतलब पैसा एग्जैक्टली जाता कहाँ है?
गूगल भी करता है, खाली गूगल नहीं। हाँ, दो चीज़ें हैं यहाँ पे रणवीर। पहली चीज़ है, आप जो टॉर ब्राउज़र डाउनलोड करते हो, ऑन एन एवरेज हर चौदह दिन में उसका एक न्यू रिलीज आता है।
हम्म
तो कुछ तो लोग हैं ना जो उसे कोड कर रहे हैं, जो उसको मेंटेन कर रहे हैं एक एप्लीकेशन लेयर पे, उसकी अपडेट बना रहे हैं, राइट?
हम्म अपडेट बना रहे हैं बेसिकली।
क्योंकि टॉर ब्राउजर में भी वल्नरेबिलिटीज होती है, by the way. In the past Tor browser को भी हैक किया जा चुका है <laughs> कि अगर आपके पास टॉर ब्राउजर है तो उसके थ्रू मैं आपके सिस्टम को हैक कर सकता हूँ।
<laughs> हम्म वाह।
सो, एक तो हुआ वो डेवलपर्स जो उस सॉफ्टवेयर को अपडेट करते रहते हैं, जैसे कोई वल्नरेबिलिटी आती है या कोई नया फीचर, आपको ये नया फीचर चाहिए इस पे, व्हाटएवर।
हम्म
एक तो हुआ उसके सॉफ्टवेयर लेवल पे। दूसरा बात करते हैं उसके हार्डवेयर लेवल पे। आप ऐसे सोचो रणवीर, जब मैं ये कहता हूँ कि आप अलग अलग नोड से बाउंस करते हो और अपने आप को एनक्रिप्ट करते हो, देखिए आप जब ब्लॉकचेन की हम बात करेंगे, वहाँ पे आप लोगों को इंसेंटिवाइज करते हो कुछ बिटकॉइंस दे के या इथेरियम दे के कि आप प्लीज़ हमारे नोड्स को रन करो और जितने ज़्यादा आप इसे रन करोगे उतने ज़्यादा बिटकॉइंस हम आपको देंगे।
हम्म
पर यहाँ पे आप जब डाउनलोड करते हो टॉर ब्राउज़र, क्या आपको पता है कि what is the cost of Tor browser? Zero. आप डाउनलोड करके उसे चालू चालू कर लेते हो। सो, यहाँ पे टॉर ब्राउज़र पैसे कैसे बनाता है?
Does Tor browser give you ads? Ads तो दे ही नहीं सकता है क्योंकि आपको ट्रैक ही नहीं कर रहा है वो। उसे क्या पता आप कौन हो, आपका जेंडर क्या है, आप कहाँ पे बिलोंग करते हो, आपकी प्रेफरेंसेस क्या है, कुछ नहीं पता होता टॉर ब्राउज़र को।
हम्म। हम्म।
सो, जब टॉर ब्राउज़र की जो ये नोड्स की मैंने बात की, इन नोड्स में जो रिले होता है, इन नोड्स को भी अप एंड रनिंग रखने का कॉस्ट होता है।
बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी का कॉस्ट होता है।
इलेक्ट्रिसिटी का cost to go ahead and keep the nodes of the Tor browser up.
हम्म।
और क्योंकि वहां पे कोई मनी तो जनरेट हो नहीं रहा है, तो उसे फंड कौन करेगा? तो उसके कारण चाहे वो यूएस गवर्नमेंट हो, चाहे वो गूगल हो, चाहे वो बहुत सारी बड़ी कंपनीज हो, इसे फंड करती हैं। एंड ऑब्वियसली उसके कारण उस उन्हें एक इनसाइड आउट स्कूप मिलता है कि यार इस सॉफ्टवेयर में क्या बन रहा है, कुछ कभी काफ़ी काफ़ी टाइम वो डिक्टेट भी कर पाएंगे कि ये कहाँ पे जाना चाहिए, इसका रोड मैप, कि हमें क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए।
हम्म।
And it's it's pretty crazy if you think about it, right, कि why will the government fund one of the biggest projects to keep people anonymous?
hmm. Hmm.
But it goes back to saying that that's exactly the place they should be, क्योंकि उनको जितनी इंटेलिजेंस यहाँ से मिल सकती है उतनी तो मतलब कहीं से आ, मतलब rather than becoming an enemy, you actually become friends, which can, you know, which actually makes uh, so much more sense.
hmm. हम्म। मतलब जहाँ ड्रग डीलर्स रहते हैं वहाँ चले जाओ इन्फॉर्मेशन के लिए, बेसिक।
Undercover agent बन के।
<laughs> वाह।
<laughs>
पर ओके, मैं दो सवाल है। पहला सवाल ये है कि um, एक आम इंसान किन चीज़ों के लिए dark web यूज़ कर सकता है? क्योंकि मैं एक्चुअली एक आदमी को जानता था जो रेगुलरली dark web से वीड मंगाते थे। या ये मैं नहीं हूँ, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि ओ मेरे एक दोस्त थे, मैं नहीं था, पर मेरे मेरे एक एक मैं किसी को जानता था जो हमेशा रेगुलरली dark web से वीड और एलएसडी मंगाते थे। तो I know कि ये एक यूज़ केस हो गया। और क्या यूज़ केसेस है फॉर एन आम इंसान? पर दूसरा सवाल ये है कि गवर्नमेंट्स और आर्मीज और इंटेलिजेंस एजेंसीज किन किन चीज़ों के लिए dark web यूज़ करता है?
श्योर। सो दोनों सवालों के बारे में बात करते हैं। पहली चीज़, खाली वीड ही नहीं, बट चाहे आपको आर्म्स एंड एम्यूनिशन चाहिए, चाहे आप गन्स, या आपको फेक पासपोर्ट चाहिए किसी कंट्री का, या आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए किसी और इंसान का।
गन्स,
सो एक कॉन्सेप्ट होता है रणवीर, उसे कहते हैं कार्डिंग। कार्डिंग क्या होता है? जहाँ पे एक hacker किसी ई कॉमर्स कंपनी को हैक करके उसके सारे क्रेडिट कार्ड्स स्टील कर लेता है।
इन्फो,
इन्फो से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्रेडिट कार्ड डिटेल्स, क्योंकि देखिए अगर एक बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है जहाँ पे दस हज़ार यूज़र्स हैं उसके, और वो दस हज़ार यूज़र्स के दस हज़ार नाम किसी को मिले, वो बहुत कम चीज़ें कर सकता है उसे, बट अगर दस हज़ार क्रेडिट कार्ड डिटेल्स मिले जो एक्टिव है अभी, उसके साथ काफ़ी सारी चीज़ें की जा सकती है।
ओके, हम्म। हम्म।
बट ये जो हैकर्स होते हैं बड़े स्मार्ट होते हैं, वो ये जानते हैं कि इन दस हज़ार में से एक भी क्रेडिट कार्ड अगर वो कहीं पे यूज़ करेंगे ना, वो एक ट्रैकिंग हिस्ट्री बन जाएगी उसकी। तो ये क्या करते हैं, ऐसे फोरम्स होते हैं डीप एंड dark web में जहाँ पे ये क्रेडिट कार्ड डिटेल्स वो ऑक्शन करते हैं। तो आप जाके एक साथ में अगर आपको बीस हज़ार वीज़ा के क्रेडिट कार्ड नंबर्स चाहिए डीप एंड dark web में, ऐसी फोरम्स हैं जो आपको वो दे देंगी, जो जहाँ पे हर क्रेडिट कार्ड के लिए वो सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, यानी कि दो डॉलर, तीन डॉलर चार्ज करेंगे आपसे, और आपको बहुत आसानी से। और उससे अच्छी चीज़ क्या हो गई, क्योंकि जनरली पाँच हज़ार, दस हज़ार, पचास हज़ार क्रेडिट कार्ड डिटेल्स होती हैं, तो उनको उनके पैसे मिल जाते हैं without using a credit card.
हम्म।
और जनरली क्या करते हो आप रणवीर, आप किसी और कंट्री के क्रेडिट कार्ड्स लेके आप अपनी कंट्री में यूज़ करते हो, जिससे कि जब वो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री भी बने, उसे ट्रैक करना और उसके साथ कुछ you know track करके उस क्रिमिनल को पकड़ना काफ़ी मुश्किल हो जाए for the actual person who is out there. आम आदमी के लिए डीप एंड dark web इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप डीप एंड dark web में जाके काफ़ी सारी ऐसी चीज़ पढ़ सकते हो जो आज अपनी गवर्नमेंट हमें नहीं पढ़ चाहती है कि हम पढ़ें। सो, चाहे वो बैंड बुक्स हो, चाहे वो बैंड आर्टिकल्स हो, चाहे वो लाइफ हिस्ट्री हो बहुत सारे ऐसे लोगों की, आपको पता है कि आ, कोई भी कंट्री में एक लंबी लिस्ट होती है ऐसे लोगों की कि गवर्नमेंट नहीं चाहती कि आप उसके बारे में पढ़ें। तो ये सारी चीज़ें जहाँ पे आपको एक ट्रूली अनोनिमस आइडेंटिटी चाहिए, and again truly comes with an asterisk always कि it is more difficult to track you, it is not impossible to track you.
hmm
तो अगर आपको एक एनोनिमस आइडेंटिटी चाहिए, वो खाली अपने ब्राउज़र को मास्क करके इनकॉग्निटो में या वीपीएन यूज़ करके अगर आप एक्स एनोनिमस बनते हो, क्योंकि वीपीएन यूज़ करके भी आप अपने आप को एनोनिमस बना सकते हो, पर अगर आप वहाँ पे एक्स बनते हो, आप टॉर ब्राउज़र यूज़ करके कम से कम टेन एक्स ज़्यादा एनोनिमस बन जाओगे उसमें। और वहाँ पे आप काफ़ी सारी ऐसी, अगर आपको कुछ डिस्कशंस करनी है तो ज़्यादातर डीप एंड dark web में क्योंकि किसी की आइडेंटिटी पता नहीं होती आपको, तो आप बहुत सारे ऐसे फोरम्स में जा सकते हो जहाँ पे there are specific forums on specific topics, right?
hmm.
कि अगर आपको किसी कंट्री के बारे में बात करनी है कि what are the bad things about a country, क्या गलत चल रहा है एक कंट्री में, वो सारी चीज़ें की डेडिकेटेड फोरम्स है। एंड आखिरी चीज़ें, ये जो फोरम्स भी होते हैं रणवीर, ये काफ़ी ट्रस्ट बेस्ड होते हैं। And this might sound counter intuitive क्योंकि मैं इतने देर से ये बोल रहा हूँ कि काफ़ी एनोनिमस होता है dark web, बट उल्टी तरफ ये भी बोल रहा हूँ कि काफ़ी ट्रस्ट बेस्ड होती है। ये दोनों चीज़ साथ में को एग्जिस्ट कैसे कर सकती है? ये इस कारण होता है रणवीर क्योंकि आप अपना एक परसोना बनाते हो। आप ऐसे सोचो, अगर आप कोई गेम खेलते हो, वर्ल्ड ऑफ वॉरक्राफ्ट या कुछ भी, जनरली आप अपनी एक आईडी बनाते हो कि you know The Dark Knight 23 for example, suppose आपने वो बनाया आईडी, जैसे ही आप अपनी आईडी बनाते हो और आप सेम प्लेयर हो, जहाँ पे दूसरे प्लेयर्स आपके चेहरा नहीं देख सकते, बट उस सेम गेम में वर्ल्ड ऑफ वॉरक्राफ्ट या कोई भी आप माइनक्राफ्ट व्हाटएवर, अगर आप हर रोज़ जाते हो और हर रोज़ कोई एक परफॉर्मेंस करते हो, लोग आपको डार्क नाइट 23 से आइडेंटिफाई करने लगते हैं।
हम्म।
उसी तरीके से dark web के फोरम्स में आपका जो एलियस होता है, यानी कि इन सिंपल लैंग्वेज आपका निकनेम।
हम्म।
सो अगर आपका निकनेम जो भी आप चूज करते हो अपने dark web में और आप एक फोरम में जाते हो, वहाँ पे जो पब्लिक फोरम्स है वहाँ तो आप डायरेक्टली जाके बात कर सकते हो, बट जो और इंटेंस डिस्कशंस होती हैं between hackers, between a lot of criminals, उन फोरम्स को एंटर करने के लिए आपको वाउचेस चाहिए होती हैं। वाउचेस मतलब क्या होता है रणवीर? सपोज एक फोरम के अंदर आप जा रहे हो, आपको कम से कम से एक फोरम कहता है कम से कम ऐसे पांच लोग लेके आओ जो already a part of forum है, जो आपके लिए वाउच करेंगे कि ये सच्चा hacker है या ये सच्चा क्रिमिनल है और इसे हमें अपने फोरम्स में लेके आना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे जनरली इट्स नॉट अबाउट आप कितने पैसे दे सकते हो, इट इज़ मोर अराउंड कि आप अपनी कितनी क्रेडिबिलिटी बिल्ड कर सकते हो अपने एलियस या निक नेम के साथ में। And that is what, that is what forums and chattings are all about. So
Cyber security cell इन लोगों को पकड़ता है? मतलब बहुत सारे ऐसे शरारती लोग होंगे अभी जो इस podcast को सुनते सुन के एक्साइटेड हुए होंगे, यार मैं भी यूज करूंगा।
कोई भी साइबर सिक्योरिटी पुलिसिंग सिस्टम का कोई ना कोई dark web में प्रेजेंस ज़रूर होगा।
हम्म।
हाउएवर, होना मतलब ये नहीं होता है कि वो ट्रैक करके आपको इमीडिएटली पकड़ सकते हैं, क्योंकि ये इतना अनोनिमस होता है कि it is actually a lot of effort that you have to give with a lot of signals that you collect over time through which you try to trace a particular person.
hmm.
So अगर कोई एक छोटा मोटा क्राइम कर रहा है और ये सोचना कि अच्छा मैं अगर वो कर रहा हूँ dark web में और मैं इमीडिएटली पकड़ा जाऊँगा, आ, ये जनरली ऐसा नहीं होता। इसके कारण जैसे आपने एग्जाम्पल दिया कि कुछ लोग suppose weed offer, weed order कर रहे हैं very continuously, but I don't think they got caught, right? And they were doing it again and again and again and again.
hmm.
While if they try to do it on the phone, if they try to do it through email, तो एक ट्रेल रह जाती है और उन्हें पकड़ना रिलेटिवली ज़्यादा आसान हो जाता है। एंड हमने देखा है बहुत सारे एग्जाम्पल्स और बहुत सारे केसेस जहाँ पे you know आप क्योंकि व्हाट्सएप में ऐसी चीज़ें ऑर्डर कर रहे थे, उसकी हिस्ट्री निकाल के, and that becomes a big problem for for a lot of people.
हम्म। Hmm.
So, so what I would say is that that is where a lot of law enforcement definitely exists. But वही बात, वो वाली बात होती है और हमने ऐसी बहुत सारी मूवीज़ में देखी है, राइट, कि जब police becomes a part of a drug gang, Just because they found a small crime, it doesn't mean that they will blow up their cover.
Hmm.
They would want to be there because they are after the big fish. They are after much more serious crimes which are happening. और उसे कैसे ट्रैक करके उसे कैसे क्या किया जा सकता है।
उन सीरियस क्राइम्स के बारे में बता दीजिए। I am assuming national security को लेकर क्राइम्स होती है dark web.
नेशनल सिक्योरिटी को लेके ज़रूर काफ़ी सारी डिस्कशंस होती हैं वहाँ पे। You know Ranveer in fact काफ़ी सारा डेफिनेटली टेररिज्म ऑल्सो, क्योंकि अगेन जब आपकी फोरम्स बहुत बहुत अनोनिमाइज्ड होते हैं, it actually becomes a very very convenient way जहाँ पे अगर अलग अलग टेररिस्ट अलग अलग कंट्रीज़ में हैं वो एक दूसरे से बात कर सकते हैं।
टेररिज्म?
So definitely that, but I would still say having seen you know what things are, the higher percentage is more around personal, not crime, but it is more about banned content. And it can basically be pornography, it can whether be, uh, you know, textbooks, it can be videos, it can be various kinds of stuff which are banned and not allowed out there. Unfortunately, a lot of deep and dark web is about child pornography. Uh, and uh, because it's so difficult to tra- you know, trace people, and as we know कि uh, उसके काफ़ी serious punishments है हर part of the world में. So yeah.
लोग कहते हैं data is the new oil, मतलब अगर आपने डेटा के बारे में जान लिया तो आपको नॉलेज भी मिलती है और उस नॉलेज को आप पैसे में भी कन्वर्ट कर सकते हो। पर कभी-कभी इस टाइप की नॉलेज जो आप कह रहे हो कि most of dark web is child pornography, it pushes you into questioning कि क्यों, मतलब क्यों लोगों का इतना इंटरेस्ट चाइल्ड पोर्नोग्राफी में है, कितनी अजीब बात है।
Yeah, unfortunately मुझे ये चीज़ आज तक समझ नहीं आया। फॉर्चुनेटली एटलीस्ट मुझे लोग नहीं पता है ऐसे जिनको मैं अपनी एक्चुअल लाइफ में जानता हूँ, uh, जिनको इसमें कोई इंटरेस्ट होगा। बट हैविंग सेड that, ये भी आप समझते हो कि हर इंसान एक्चुअल में जो चाहता है वो हमेशा सबको बोलता हुआ नहीं फिरता है।
हम्म।
So so that is there.
क्योंकि आप एक साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट हो, क्या आपने कॉन्वर्सेशंस पढ़े हैं dark web के, टेररिस्ट के कॉन्वर्सेशंस आपस के या क्रिमिनल्स के आपस में?
Uh, मैंने ऐसी चीज़ें देखी हैं रणवीर जहाँ पे uh, काफ़ी सारी हेट स्पीचेस जो कि that person should not exist और you know this place should not happen और ऐसी इवेंट्स होनी नहीं चाहिए और इस इवेंट को बॉम्ब करना चाहिए एटसेट्रा एटसेट्रा, ऐसी चीज़ें। But obviously if somebody is planning something, वो एक फोरम पे उस तरीके से बात नहीं करेंगे।
पैसों का एक्सचेंज होता है वो क्रिप्टो में होता है dark web पे, सिर्फ क्रिप्टो में?
हाँ, सो uh, मैंने खाली क्रिप्टो देखा है, पर अलग अलग टाइप के क्रिप्टो रणवीर, खाली एक नहीं।
मतलब
So whether it's you know Bitcoin, whether it's Ethereum, whether multiple types of cryptos which are out there. And शुरू में वो डायरेक्ट ट्रांजैक्शंस होते थे और अब uh, काफ़ी सारे लोग स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स यूज़ करते हैं, यानी कि आप अपने बिटकॉइन को या इथीरियम को एक एस्क्रो अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हो।
और सामने से अगर आप कुछ खरीद रहे हो, चाहे वो कोई वीडियो हो, कोई बुक हो, जो भी चीज़, जब तक आपके पास बुक नहीं आती है वो पैसे ट्रांसफ़र नहीं होते हैं एंड पार्टी को। जब आप बुक ले लो, आपके पास पीडीएफ आ जाए, सपोज आप कोई बुक खरीद रहे हो और आपके पास आ गया, आप जैसे ही बोलोगे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट को यस मेरे पास बुक आ गया, वो पैसे अपने आप उसके बिटकॉइन वॉलेट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और वो उसके लिए भी काफ़ी सेफ होता है, क्योंकि अगर आप उनसे बात कर रहे हो जबकि आपके पास पैसे ही नहीं है, अगर उन्होंने बुक दे दिया आपको तो उनको कैसे पता चलेगा कि आ, आप एक्चुअल में you know आपके पास पैसे हैं उसे बाय करने।
हम्म। वो जैसे फिल्मों में सीन होती है ना, पहले सूटकेस नहीं पहले बच्चा, वो वो वाली सिचुएशन है ये।
<laughs> Exactly एग्जैक्टली। सो बीच में एक आप इंसान को बच्चा दे देते हो और फिर सूटकेस लाते हो, फिर बच्चा जाता है वहाँ पे।
पर 2006 से क्रिप्टो करेंसी में ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं,
क्रिप्टो करेंसी 2009 में आए रणवीर।
तो 2006 में dark web की
सो 2006 में the concept of Tor browser came into existence, कि आप कैसे internet ट्रूली अनोनिमस तरीके से ब्राउज कर सकते हो।
okay हम्म।
That is where it started. Now of course we are at that point where it is evolved to a point, it's like web 1.0, 2.0 and 3.0.
समझा।
So शुरू में वेब भी मतलब काफ़ी इंफॉर्मेशनल और बहुत छोटा हुआ करता था, जहाँ पे I would say it was not about transactions, it was more around how do I keep my identity secured and just see things around. I would even say to the extent कि जिस तरीके से web 1, 1, 2 and 3 evolve हुआ, उस तरीके से, although we don't classify it like that, but there's <laughs> definitely a dark web 1.0, 2.0 and 3.0, uh, which, which came, which has come a long way from an evolution perspective.
hmm. तो dark web का फ्यूचर क्या है? ये ये इस एपिसोड का आखिरी सवाल है <laughs> क्योंकि आ, काफ़ी ज़्यादा हैवी एपिसोड है। पर क्या अभी अब क्या होने वाला है?
Uh, Ranveer, dark web जैसे जैसे आप फ्यूचर में जाते जाओगे ना, मेरे हिसाब से ज़्यादातर internet अपने आप dark web बनते जाएगा, not from a negative perspective. क्योंकि अगर आप एक सेकंड के लिए सोचो, वेब 3.0 जिस तरीके की टेक्नोलॉजी पे हम जा रहे हैं, वो एग्जैक्टली ऐसी टेक्नोलॉजी पे जा रहे हैं जहाँ पे आपको ट्रैक नहीं किया जा सके।
हम्म।
एंड dark web और टॉर ब्राउजर एक तरीका है उसके अंदर जाने का, और तरीके हैं जहाँ पे आप इथीरियम ब्लॉकचेन यूज़ करके उसके ऊपर अगर आप वेब एप्लीकेशन डेवलप करते हो और डेटा सब जगह स्टोर करते हो, एक जगह स्टोर नहीं करते हो।
हम्म।
सो, मेरे हिसाब से it will actually become more popular in the future. And अगर आप एक सेकंड के लिए मेटावर्स और dark web को साथ में कंबाइन करते हो, it actually becomes a very interesting future. क्योंकि जैसे फिजिकल शहर में, कोई भी शहर में आप जाओ, कुछ बहुत अच्छी क्लीन जगहें होंगी, but on the other side कुछ ऐसी डार्क जगहें होंगी जहाँ पे काफ़ी सारी गलत चीज़ें होती हैं।
हम्म।
उसी तरीके से हमारे मेटावर्स में या वर्चुअल वर्ल्ड में आपके पास ऐसी काफ़ी सारी जगहें होंगी जहाँ पे ये जो फोरम्स आज स्टैटिक होती हैं, इन्हें मोर डायनामिक बना दिया जाएगा, जहाँ पे आप फिजिकली इन्हें, physically when I say obviously I am talking about the metaverse, आप जाके उसे देख सकते हो। और मेरे हिसाब से that will not be a bad thing, क्योंकि it will actually boil down कि आपकी आइडेंटिटी कितनी अनोनिमस है, because that's the central piece of dark web. जैसे एप्पल के सीईओ कहते हैं उनके स्टैनफोर्ड की कॉन्वोकेशन स्पीच में जो उन्होंने दो साल पहले लिया था, कि जब एक हैक होता है रणवीर, जब आपका प्राइवेसी इन्वेड होता है, खाली हैक नहीं हो रहे हो आप, जो फंडामेंटल प्रीमाइस है, why, what makes humans more special than animals and plants, because even they are living, what makes them more special is their ability to think crazy, to think out of the box. आज एक जानवर की थिंकिंग बड़ी लिमिटेड है, मुझे खाना खाना है, जागना है, बच्चे पैदा करने हैं, and that is what their life is to most of the 99.9%, right? But humans, because they can think out of the box, is the reason आप इतनी सारी डेवलपमेंट देखते हो। जैसे ही आपको ये लगने लग जाए कि हर शब्द जो निकल रहा है आपके मुंह से, हर टेक्स्ट जो आप भेज रहे हो, हर ईमेल जो आप लिख रहे हो, हर लेटर जो आप लिख रहे हो, वो कोई पढ़ रहा है, कोई देख रहा है, और उसे कल बिना आपके नॉलेज के यूज़ किया जा सकता है आपके अगेंस्ट, या आपको आपके साथ फ्रॉड करने के लिए, या आपकी क्लिक करवाने के लिए एड्स पे, या आपके ऊपर अटैक लॉन्च करने के लिए। जैसे ही आप वो करते हो, your ability to be human is taken away. And that is the reason why I would say, not dark web, but the concept of dark web, of remaining anonymous fundamentally, will be the future where the internet can survive and will thrive.
hmm
That's what I think about the future.
hmm हम्म मतलब जिस तरह से लोग कहते हैं कि किसी भी देश की आर्मी पहले न्यू टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करती है और फिर बाकी का बाकी की जनता अडॉप्ट करती है, उसी तरह जो internet के नए टेक्नोलॉजीज है शायद से some of them will be on dark web first और फिर पूरी internet अडॉप्ट करेगी।
Uh, टेक्नोलॉजी यूज़ करना dark web पे इसलिए डिफिकल्ट हो जाता है रणवीर, बिकॉज मैंने बताया वहाँ पे लेटेंसी बहुत ज़्यादा होती है।
आ ओके।
और आपने जो आर्मी वाली बात कही वो एकदम सही थी आज से 20 या 30 साल पहले, जहाँ पे आर्मी के पास बजट्स बहुत सारा होता था और हम पूरे दुनिया वॉर पे था, world war one, world war two और सारी चीज़ें, उसके कारण जा हमारे रोड्स, हमारे टैंक्स, ये सारी चीज़ें आर्मीज ने अराउंड द वर्ल्ड डेवलप की।
हम्म हम्म
बट क्योंकि पिछले 30 सालों से, चाल, specially after world war two actually, we have not had a large scale war, I am talking about a world war, उसके कारण आप देखते हो कि ये जो आपने बताया ना innovation cycle has moved from army to private companies और यूनिवर्सिटीज, राइट?
हम्म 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 वाह।
इसके कारण आज जैसे Google dot com actually came out of UC Berkeley, right?
Hmm.
Facebook was made at Stanford, right?
hmm.
So ज़्यादातर हमारी न्यू एज चीज़ें जो है वो अब स्टार्टअप से, यंग कंपनीज से, और इस कारण मैं तो ये कहूँगा कि जो भी आज ये सुन रहा है, I think this is the golden period to be a young person, क्योंकि आज से जस्ट 20 या 30 साल पहले या तो आपके सरनेम में टाटा या बिरला होना चाहिए या आपके बैंक अकाउंट में करोड़ों रुपए होने चाहिए थे टू स्टार्ट अ बिजनेस।
हम्म।
पर आज आप उस पॉइंट पे हो जहाँ पे खाली 2000 रुपए में आप एक internet पे अपना Website रजिस्टर करके उसे होस्ट कर सकते हो और प्ले स्टोर में अपना ऐप अपलोड कर सकते हो। WhatsApp was exactly that which got sold for 22 billion dollars, यानी कि करीब करीब 1.5 लाख करोड़ रुपए। That was the cost of WhatsApp and it was acquired. आज तो उससे, उसकी वैल्यू उससे भी ऊपर है। So that's my point that you know when you talk about innovation, specially young people, आज के दिन it's very exciting and you can do that using the dark web.
हम्म। Hmm.
If you think that you know you don't want to be revealing your identity or whatever that is, uh, depending on the kind of work that you're doing.
Hmm. And I feel कि इन सारे चीज़ें को हासिल करने के लिए आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए अपने दिमाग में, और इसलिए podcast सुनने चाहिए हर किसी को। podcast से आप इन्फॉर्मेशन को डाउनलोड कर सकते हो खुद के दिमाग में।
बिल्कुल, स्पेशली आपका podcast, because I think आपके podcast से मैं खुद काफ़ी कुछ सीखता हूँ Ranveer, and, and, and I think you're doing an amazing job.
I am, I am glad brother. Thank you, thank you, thank you Saket Modi भाई, एक और भयानक एपिसोड के लिए <laughs> मज़ा आ गया। And until next time for another deep tech based conversation.
Thank you Ranveer for having me here.
Thank you भाई। उफ, तो दोस्तों ये था आज का भारी एपिसोड। साकेत सर के साथ बात करके हमेशा मैं तो बहुत ज़्यादा कुछ सीखता हूँ, एंड आई होप कि आप भी बहुत ज़्यादा सीखते हो। एक बात बताइए, क्या आपको ऐसे podcast अच्छे लगते हैं जो इतने ज़्यादा डिटेल होते हैं, जो इतने ज़्यादा साइंटिफिक होते हैं, या आपको इमोशनल podcast ज़्यादा अच्छे लगते हैं? ये बात हमें प्लीज़ बताइए। अगर आपको ऐसे टेक्नोलॉजिकल podcast अच्छे लगते हैं तो then we'll bring on more guest from this domain. Engineering students सुन रहे हो ना, देख रहे हो ना ये podcast, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और TRS hindi की लेगेसी आगे बढ़ाइए। ये podcast की ग्रोथ होगी आपकी वजह से। Thank you for listening, thank you to Saket Modi. यहाँ नीचे हम लिंक कर देंगे साकेत भाई के बाकी के दो एपिसोड, तो प्लीज़ उन्हें चेक आउट कीजिए।